जब जब हमारी आध्यात्मिक यात्रा का आरंभ होता है और हम ध्यान करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम मूलाधार की ओर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं और धीरे धीरे ऊपर के चक्रों पर लेकर जाते हैं। लेकिन होता यह है कि जब हम मूलाधार चक्र पर ध्यान केंद्रित करते हैं, उसके थोड़ा सा भी एक्टिवेट हो जाने पर, यानी कि थोड़ा सा सक्रिय हो जाने पर, हमारा दूसरी बार ध्यान केंद्रित होता है हमारे स्वाधिष्ठान चक्र पर, जिसे ऑरेंज चक्र, हरा चक्र भी कहते हैं। और फिर जब हम उसमें जाते हैं तो उसके बाद हम संसार की सभी जितने भी भटकाने वाली चीज़ें हैं मन को, उनमें खो जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मूलाधार चक्र क्या होता है? संसार के सुखों की कामना, इच्छा और उनकी पूर्ति। और मूलाधार जो चक्र है, जब हम उस पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जिसका वो थोड़ा सा भी सक्रिय हो जाता है, तो उस व्यक्ति को सांसारिक भोग विलास अपने में खींच लेते हैं, वो उनमें रम जाता है। लेकिन जब वो आता है स्वाधिष्ठान चक्र पर, तो वो मौज मज़ा आनंद इस, उसमें इतना खो जाता है कि कई बार वो अपनी ऊर्जा को ऊपर उठाने के लिए समय भी नहीं निकाल पाता, ध्यान से ही विमुख हो जाता है। यह एक सतत प्रक्रिया है और हमारे हीलिंग में बहुत सारे लोग इससे अवगत हैं। जो मैं बता रही हूँ अर्थ, वह प्राणिक हीलिंग की एक प्रसिद्ध टीचर का अध्ययन है। Gajendra Moksh एक्चुअली इसी बात पर, इसी विषय पर बात कर रहा है। जब हम ध्यान की यात्रा शुरू करते हैं अपने आत्म कल्याण के लिए, तो मूलाधार से ऊपर हम आते हैं स्वाधिष्ठान चक्र पर। स्वाधिष्ठान चक्र का वाहन होता है मगरमच्छ, तत्व होता है जल, और मूलाधार का कौन होता है? हाथी। तो जब इससे हम चढ़ के ऊपर की तरफ आते हैं मगरमच्छ की तरफ, तो हम फंस जाते हैं। जैसे कि गजराज जब साधना के लिए कमल का फूल लेने के लिए आए तो उन्हें मगरमच्छ ने पकड़ लिया। इन भावनाओं में फंसा हुआ इंसान मगरमच्छ की पकड़ में आ जाता है और वो बन जाता है बंधन में, जकड़ में, पकड़ में। ऐसे समय जब वो भाव विवल होकर नारायण का स्मरण करता है, उनका चिंतन करता है, उनसे करुण प्रार्थना करता है, तो उसको कहते हैं Gajendra Moksh. वही प्रार्थना, हर तत्व में तुम हो, जो हो तुम हो। और उसको सुनकर प्रसन्न होकर नारायण गरुड़ पर सवार होकर आते हैं और गजेंद्र को मुक्ति का आनंद दे अपने साथ सप्रेम ले जाते हैं। यही है Gajendra Moksh, जिसे हमें अपने जीवन में भी समझना है। जैसे जैसे हम Gajendra Moksh का अध्ययन करते हैं, उस पर ध्यान करते हैं, हमारे भीतर की ऊर्जाएं जागृत होती हैं और हमें समझ में आता है संसार का खेल। हम संसार के बंधनों से मुक्त होने शुरू हो जाते हैं और नारायण के शरणागत होकर उनमें लीन हो जाते हैं और एक दिन परमात्मा हमें अपने साथ ले जाते हैं।
यही तो है Gajendra Moksh. हम सभी की भी तो यही कामना है। तो इसी जानकारी के साथ मैं आज का ब्लॉग समाप्त करती हूँ। Thank you very much आप सभी का मुझे समय देने के लिए। Gajendra Moksh का कम से कम तीन महीने अवश्य पाठ करें। बहुत ही अच्छा होता है, प्रत्येक को करना ही चाहिए। मैं तो आपको संसार से लेकर परलोक तक में सुख देने वाले इस पाठ को बता रही हूँ। आगे आपकी इच्छा और अंतर्चेतना। धन्यवाद।